प्रिफरेंस के बीच में दोनों ही गाड़ियां होंड़ा की तरफ से आती तो इस वीडियों को चल जाएगे आपके लिए बेस्ट गाड़ी कौन सी होने वाली है आपकी प्रिफरेंस के हिसाब से बागे पहले अपन दोनों ही गाड़ियों के बात करेंगे सीधा कंक्लियूजन के बारे में तो भाई जो लीवो है आपको कुछ ऐसी देखने में लगती है इसमें आपको कुछ हैड वगरा ऐसा डूल देखने को मिल जाता वाईजर वगरा काफिछ से डिजाइंड है हेडलाइट त्रो हो गया हर चीज अभी आपको हेलोजन में ही मिल जाता है और जो एक लुक है ना गाड़ी का जो वाईजर है थोड़ा सा और ब्रॉड किया गया है और थोड़ी सीज में एरवेंट वगरा भी प्रोवाइड कर दिया है नए वाले वेरियंट में और इस्टिकरिंग वगरा भी चेंज कर दी गई है दोनों ही गाड़ियों की मड़गाड वगर आप देख सकते हो बिलकुन नॉर्मल सा यह भी डूवल टोनी मिल जाता है दोनों ही गाड़ियों में 80 सेक्शन का टायर मिलता है फ्रेंट में भी रियर में और दोनों ही गाड़िया मतलब एक 110 किया और 125 की बात करता है आपको इसमें कुछ ऐसा हैड देखने हो मिल जाता है वाइसरी मिल जाता है ब्लैक कलर का और स्टिकरिंग वगर अभी इसमें साइड में अच्छे डिजाइन करके लगाई ग बागी बात करो एक वाइड कवरेज की मतलब थोड़ा सा लो भीम पर थोड़ा ज्यादा आप फोकस रखते हो तो भाई उसके लिए लिए लेकिन हेडलाइट तुरो बात करूं तो बहुत जारा बेटर है लीव के अपना आ जाता है मिटर कॉंसोल पर तो आपको एनलोग प भाई कर आप इस में देख सकते हो और जो यह करो वाला है शाष्य पूर यह आपको वाहिट टाइप कर मिल जाता तो दिखने वी काफी स新गल और में गलो पसंद आता है स्विचेज बिलकुन नॉर्मल से हैं और काफी अच्छी क्वालिटी के हैं इसमें सिंगल हैंड बार आपको देखने को मिल जाता है स्विचेज जो हैं पूरे ऐसे मेजड़ नहीं है आप पर अलग से हो गया ऐसा कुछ भी नहीं है एक में इंटीग्रेटेड ह बहुत अच्छे से हैं SP 125 के मेटर कॉंसल की बात करो तो भाई इसमें बहुत सारी आपको चीज़े देखने को मिल जाती है और पूरा फुल डिजिटल मेटर कॉंसल आपको देखने को मिल जाता है इसमें गयर पोजिटर इंडिकेटर हो गया टाइम हो गया ट्रिप हो गया और अब इस गाड़ी में देख सकते हो अभी इसमें Bluetooth कनेक्टिविटी कुछ भी नहीं आई है में भी इन फ्यूचर अभी आज आएगी जैसे इसकी हेडलाइट चालू करते हैं तो भाई कुछ ऐसी आपको देखने मिल जाती है और इसका हेडलाइट थो एक्चुली बहुत ज्यादा अच्छा है पर लोगी मी अच्छा हैarts हाई वहिमीं इस इससे असे VII siteüp के साथ में आ जाती है काफी में जाती है सबसक्राइब कोई कालीट इनके पलासिटी और इंटीग्रेटर इसमें लिए टेंक बिल जाता है लिए में आपको यह से बढ़ा हुआ है इसमें 9 लेटर का आपको टेंक के बिल जाता है लिवा की काफी लंबी से बड़ी से स्टिकनिंग लेखने को मिल जाती है Honda 3D में आपको logo देखने को मिल जाता है Dual Tone में आपको ये tank देखने को मिल जाता है इसके पहले आप single color में ये tank देखने को मिलता था लेकिन अभी Honda ने change करके इसमें सब चीजे कर दिये और एक चीज है इसमें पूरा ये आपको करने की जरूरत है बाकी जो है इसमें tank size आपको ग्यारा लीटर का देखने को मिल जाता है तो भाई अच्छी खासी रेंज भी आपको देखने को मिल जाती Honda का 3D में लोगों देखने को मिल जाता है और इसका आप देखोगे जो अब बहुत एंट टो नीचे तक बड़ा हुआ इंजन तक पुरा इसने अल्मोस्ट थोड़ा सा कवर करके रखा हुआ है तो मस्कुलरीटी की बात करता हूं ना तो भाई SP 125 का थोड़ा सा जारा मेरे को मस्कुलर लगता है टैंक हो गया क्योंकि भाई एंट्वेंड है पुरा इदब नीचे तक है उपर वस फ्लैप एक सिंगल नहीं दे दिया गया है थोड़ा सा नीचे तक दिया गया है इसमें चेंज कर दी गहीं पहले से इंजन के और बात करता हूं तो आपको इसमें एयर कूल इंजन देखने सब्सक्राइब निकाल करें देगा और इसकी अगर मैलेज की वायत करता हूं तो भाई ये करीब आपको 48 के आसपास निकाल करके देगा 47 48 45 जारा रगेड चलाओगे भाई तो 42 43 तक भी आ जाता है रियर दोनों के सेम टायर देखने को बिल जाते हैं कोई डिफ्रेंस नहीं टायर साइज में बाकी गाड़ी जो है ना लुक वाइस तो पीछे दर डिफरेंस आपको देखने को मिल जाता है ग्रेबल वगर आप देख सकते हो सीटी कुष्णिंग है दोनों ही गाड़ियों की बहुत बेटर कर दी गई जो पहले वाली एपनी एस पी थी लीवर थी उस तो अभी आप गाड़ी देख लो और अगर मैं बात करता हूं तो भाई लुक वाइस देखो गाड़ी आपको सेट करनी है लुक वाइस दोनों ही गाड़ियां काफी जादा सही देखने में लगती लेकिन एक थोड़ी सी जो मौडन वाली फील होती है वह आपको स्पी 125 में सब्सक्राइब क्योंकि रीजन यही है इसमें एलेटी हेडलाइट सेटप आपको देखने मिल जाता है यह थोड़ी सी ज्यादा वेल डिजाइन है और जो भी चीज़ें है ना मतलब आप देखोगे तो इसमें जो टैंक का फ्लैप है वो थोड़ा सा एक्स्ट्रा बढ़ा ह हुआ आपको देखने को मिल जाता है बागी जो आपके ब्रेक साइज हो गया ड्रम साइज हो गया जो टैर साइज हो कि आपको सेम ही देखने कोई डिफरेंस नहीं है तो थोड़ा से मॉड़न वाली जो एस्पी 125 मेरे को लगती वहीं पर जो लीवो है बिलकुन पीछे नही है देखने में बहुत जड़ा एग्रेसिव लगती है जितनी एग्रेसिव दोनों गाड़िया लगती ना उनका सिटिंग पॉस्चर उतना ही ज्यादा अच्छा है और फीचर वाइस एस्पी 125 बिना रहे को किसमें आपको गेर पोजिशन इंडिकेटर हो गया और बता दी औ सब्सक्राइब पास से साथ किलोमेटर का डिफरेंस सीधा सीधा पड़ जाना है कमफर्ड वाइस दोनों ही गाड़ियां बहुत अच्छी है लीवो लीवो का जो थोड़ा सा सुस्पेंशन थोड़ा सा और सॉफ्टर साइट पे तो कमफर्ड में थोड़ी शी लीवो और ब ब्लेटर है बिल्ड फॉलिटी जो है दोनों ही गाड़ियों काफी अच्छी जो ब्रेक्स है वह दोनों ही गाड़ियों के ठीक था कोई खास नहीं है गाड़ियां स्टेबल चलती है और पिक और एंड़ पावर की बात करता हूं तो भाई SP 125 far better है क्योंकि मेरे को नहीं लगा था इतना डिफरेंस है गा लेकिन जब मैंने गाड़ी चलाए तो लीवो जो है थोड़ी सी मेरे को under underperform करती भी दिखाई थी reason यही था क्योंकि जो लीवो है आपको 5-7 km का extra mileage जो deliver करेगी तो थोड़ा सा कहीं पर कट होगा लेकिन भाई गाड़ी में पावर की बिलकुन कमी नहीं SP 125 के comparison में थोड़ी सी कम बोल सकता हूं लेकिन अगर आप इसको दूसरी गाड़ी से compare करोगी सुपर splendor हो गई अपनी तो उसकी comparison में लीवो बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं अल्मूस्ट 125 जैसा ही परफॉर्म कर लेती है दूसरे companies के हिसाब से तो अगर मैं overall बात करता हूं तो आपको एक model looking गाड़ी चाहिए है जिसमें कि थोड़े से फीचर जादा हो थोड़ी से आपको seat space थोड़ी सी जादा मिल जाए थोड़ा सा जादा मस्कूलर लगे तो आप बिलकुन SP 125 के लिए जा सकते हो वहीं प्यागर आपको थोड़ा सा माइलेज जादा प्रिफर्ड है गाड़ी एग्रेसिव दिखनी चाहिए कमफर्ड आपको अच्छा चाहिए और इंजन जो है आपको रिलावल चाहिए कोई जंजटनी चाहिए कि अपने एक वर गाड़ी भाई ताइमली सर्विस करो पेट्रोल ललाव चलाओ ना टाइमिंग चीन का ना पि देख लो फिर यार डिसाइड को तो आपके लिए काफी अच्छा ऑप्शन हो सकता है तो यार अगर वीडियो चलागा तो लाइक करना शेक करना सब्सक्राइब करना थेंक्स फॉर वाचिंग